यह आस्मान चान की बिना रह सकता है पर कोई लड़की वीक्निस की बिना कैसे हो सकती है संध्या जरह हुख निकाला प्लीज जल्दी आना ओ आम सॉरी मैंने पीछे से देखा ना लगा शायद मेरी बीवी होगी इसलिए आपकी शादी हो गई है हुई तो नहीं है पर होती तुम बिलकुल आप जैसे हो थी सिद्धु जैसे क्वालिटी जाप में बहुत है सिद्धु मेरे घर के सामने रहने वाला कुट्ता वो बिलकुल आपी की तरह दुम हिलाते रहता है और आगी पीछे भोगता रहता है वाव ग्रेट डॉग वैसे आपने अपना नाम जब मेरे पिताजी ने मेरा नाम रखा था तब उन्हों ने मेरा नाम तीन बार मेरे कान में बोला था और एक आखरी बात कही थी क्या का था आलतुफालतो लोगों को अपना नाम मत बताया है ठीक है मैं अपना नाम आपको कोई जरूत नहीं है ने ने वेट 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 वे जन्मो का रिष्टा है, रुकिये, रुकिये, रुक जाएए, कहा जा रही है, हलो? बोलो बेटी, फादर, मेरी शादी हो गई है, God bless you my child, पूरी बात सुनने के बाद ही अशिवाद दीजिए, जब मेरी शादी हुई तो ये बात मेरे बॉइफ्रेंड को पता चल गई, वो कन्फरमिशन करने के लिए मेरे घर पर आया, उस वक्त घर पर कोई भी नहीं था, ना चाहते हुए भी हम दोनों से गलती हो गई, फादर, जब मुझे इस बात का फील हुआ, तो मैंने अपने क्लासमेट जिलानी के रूम में कोई नहीं है, ऐसा SMS किया उसे, और मैं अपना दर्द बताने के लिए वहाँ पर गई, और जैसे ही मैंने फ्ल OLATI की है, तुम भगवान के समक्षों, इसलिए तुम्हारा पाप माफ हो रहा है। थांक्यू फादर तुम्हारी जिन्दगी उधार की जिन्दगी नहीं है, उधार की जिन्दगी नहीं हो, इसलिए न कोई तुम्हारे घर पर आए और ना तुम किसी के घर पर जाओगी ठीक है फादर गाड ब्लेस यू जीसस, पापों को तौलने की शक्ती सिर्फ आप में है, लेकिन मुझ में इतनी शक्ती नहीं है, कि मैं इनका पश्चाताब खोजूँ सुन सुनकर, मेरे कान ऐसे फट रहे हैं, जैसे कानों में कोई सूई चुभो रहा है मेरे कानों से खून निकल रहा है, मेरा दिल फटा जा रहा है, मुझ में धैरिशक्ती प्रदान करो प्रभू जीसस, आप तो बुलाते हैं यहाँ पहुँच गए, बहुत करुणा मैं हैं आप जीसस ओरीजनल रूप में आते तो यह पापी जहेल नहीं पाता, इसलिए आप सोशल गिट अप में आये हैं प्रभू फादर, शायद आप मुझे गलत समझ रहे हैं, मैं जीसस नहीं हूँ चाइल्ड, तुम्हारे आने का रास्ता इधर से है मैं मानता हूँ फादर, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन मेरा स्टाइल ही ऐसा है आप क्या कुछ बोलना चाहते हैं सर हाँ फादर, मेरी पंद्रह साल की कहानी है दो मिनट सुना तो बीपी टैबलेट लेनी पड़ेगी और पंद्रह साल की कहानी मेरे साथ यह अन्याय होगा, मेरा दिमाग न फट जाए हाँ, तुमने अपना नाम क्या बताया? संतोष हिंदू हाँ? हाँ फादर, मैं जाति धर्म को नहीं मानता, मैं हर जगे चाहता हूँ I like you my dear son, इतामबर नाम का एक आदमी मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, हम दोनों क्लास्मेट थे, हमारे धर्म अलग अलग थे, पर सोच एक जैसी थी, अगर तुमने उसे अपनी कहानी बताई, तो वो तुम्हारी कहानी का हल भी बताएगा वो कहां मिलेंगे फादर? स्वामी जी का प्रसाद ने कराओ यह क्या कर रही हो, यह तो अपराध है ना? यह क्या कह रहे हैं आप, किसी और के सामने करे तो अपराध होता है, पती के सामने करे तो प्रसाद होता है जी तुम कुछ जादा ही बोल रही हो, प्रसाद रखो और जाओ कहाना जाओ आज हम कन्या राशी के बारे में बताएंगे कन्या राशी के लोग के होते हैं इनके पास दौलत तो बहुत होता है लेकिन यह खर्च नहीं करते हैं यह दिल के बहुत अच्छा है क्या आ होते तो हमारा जीन धन्य अब कहां पुराना जमाना अब सब मुवाइल पर आ जाता है लेकिन हमारी जिंद्रगी तो जैसे घंगा में बही जा रहे है कान है रहे तू? मेरा नाम संतोष है देखके संतोष हुआ काम बोलो चर्च के फादर ने आपकी बहुत आरिफ की आपके पास भेज़ा उन्होंने कहां बहुत अच्छी इंसान है आप बहुत महान है आप अंतरियामी है अगर आपको अपनी कहानी सुनाओ तो आप अच्छा सुछाओ देंगे कौन सी कहानी? मेरी बंद्रह साल की कहानी अगर आप सुनेंगे तो बहुत खुर्श होंगे लगता है जो पिछली जनम में नहीं हुआ वो इस जनम में होने वाला चांस तो अच्छा है अंदर आजाओ अरे भागवान जरा इधर आओ आप तो सुरज के किरने भी मुझे पर नहीं पढ़ने देते तो फिर आज पराए मर्द के सामने आने के लिए कैसे कह रहे हैं तुम अपनी शर्मों हया को छोड़ो यह अपनी कहानी सुनाने वाला है तुम भी आकर सुनो आओ बैठो आओ आओ तुम भी बैठो यहाँ पर हाँ शुरू हो जाओ यह बात तब की है जब मैं आठ साल का था क्या रे पांडू आज ग्लास में नहीं आएगा क्या नहीं रे मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा मैं सोच रहा हूँ स्कूल की पढ़ाई ही छोड़ दूँगा इतनी मैनत करके फोर्ट स्चानल तक पहुँचे और अभी तु पढ़ाई छोड़ने की बात कर रहा है अरे हो सिंद्रानी ने मुझे धोका दिया है धोका मतलब पहले कहती थी मैं तुमसे प्यार गरती हूँ और आज वो शादी किसी और से कर रही है प्यार का मतलब जब उसके घर में कोई नहीं होता तो वो मुझे अपने घर पर बुला लेती है पांदू हाई सुनो आज मेरे घर पे कोई नहीं है मैं बहुत बोर हो रही हूँ तुम मेरे घर पे आओगे सोने के लिए आओगा आप ना मुझे भूतों की कहानी सुनाओ ना पर तुम तो ऐसी कहानी से डरती हो ना कोई बात ने फिर में आप सुनाओ एक बार अमावस की रात को एक ड्रैकुला और एक भूत वो ड्रैकुला उस सामने खड़ उस भूत के पास दोड़ के जाता है और उस भूत को दबग के पकड़ लेता है और हुज़ोर से चिलाते है हे हे पादू हाई तुम्हें चोकलेट चाहिए उससे पहले मुझे किस तो यह सो स्वीट आई लब यू इससे वो इतना प्यार करती थी अब मुझे चोड़ के जा रही है तो आप तो क्या करना चाहता है वो मेरे साथ एंजोई करके अब किसी और के साथ शादी कर रही है इसलिए मैं उसकी शादी में कभी नहीं जाओंगा देखिये ना जी इंदरानी की शादी में जाने से मना कर रहा है परिशान मत हो वो चलेगा इसकी नाटक से तो मैं परिशान हो गई चल मैं नहीं आऊंगा रोज तो उसका पल्लु पकड़कर गुमता रहता था और अब उसकी शादी में जाने के लिए मना कर रहा है चल आंटी पांडू कहा है वह वहाँ है क्या हुआ पांडू इतने सिरियस क्यूं हो उचसे बात मत करो क्या हुआ तुमने मुझे धोका दिया है धोका तुम है आइस क्रीम चॉकलिट डेकर किस ले लिया मुझे प्यार करके तुम शादे किसी और से कर रही हो अब तुम ही पताओ ये धोका निया तो क्या है अरे अगर मैं चली गए तो क्या हुआ तुमें आइस च्रीम ही चाहिए ना मैं ममी पापा से बोल दूँगे तुमें आइस सुनो इंद्रानी, आज से यह मेरी गर्फ्रेंड है अरे, उधर देखो एक्सक्यूस मी, आपके लिए कॉफी हाउस में कॉफी का कप रू रहा है वाई, आपके होटोने उसे टच नहीं कि वाउ, माई गॉड़, वाट अ स्माइल आपकी हसी ना, पाकिसान और इंडिया के बॉर्डर पर छोड़ दें तो बस तोनों ही देश दुश्मनी चोड़ के शेक्षेंड कर लेंगे सी यू कहां तक चलना है इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर तक सो, अब तो कब हैपी है ना कब हैपी होगा, बट आम नोट हैपी वाई? आपकी होटो ने सिर्फ कब को टच किया है मुझे पता है कि आपका कोई बॉइफरेंड नहीं है हाँ, पर आपको कैसे पता? उस लड़की की स्माइल और नजरें बहुत ही अलग होती हैं जिनका कोई बॉइफरेंड नहीं होता ऐसा मेरे लव गूरू ने बोला था और आपके होटों पर अभी तक आपके बॉइफरेंड का हस्ताक्षन नहीं हो है अरे, सादा बिस्किट क्यों खा रहा है? उधर दे, क्रीम बिस्किट तो? अपनी आखें बन करके ये गाना सुनी है इसमें मेरे एमोशन से हैं मैं बसे रहे हैं एक्स्क्यूज मी अगर मैं आपका बॉइफरेंड होदा ना तो मैं मर जाता यह आजकल के जो बॉइफरेंड है नब. यह बोलते हैं कि बस ठोलाlementsव वेट करो और फिर बहुत वेट कराता है खुब्सूरत गल्फरींड को वेट कराएंगे और फिर बोलेंगे कि मैं ट्राफिक में हूँ, मैं बस के साथ हूँ, मैं बोस के साथ हूँ मताओ, वही मर जाओ यहां बहुत सारे लोग हैं हम कहीं और अकेले में जाके बात करें हाई डैरी, कहाँ पर हो बेटा, अपने कार में हो डैड, कैसा है तो बेटा, मैं ठीक हूं ममी, यह साउन कैसा, कोई साउन नहीं है, सिगनल प्रोब्लम हो सकता है, अचा यह सब छोड़, पिछली बार चैसे आया था, तब तेरा जो हैस्टाइल था, अभी भी है क्या, पता ल मज़ा था डैड, अरे यह कैसी बाते कर रहा है तू, वही, जो सोचता हूं, दुनिया में कोई मर्दी ना हो, यह कैसी सोच है, स्रिष्टी के विरुद्ध है यह, पर मुझे तुम्हारी सोच बहुत अच्छी लेगी, लेकिन यही सोच मुझ पर अपलाय करेंगी तो, तो क कर दीजिये ना, यह तो बस सोच है स्वामी, सच्चा ही थोड़ी ना है, नहीं है, भाई यह काहनी यही खतम करते है, हमारे कल्चर में ऐसा कुछ भी नहीं है, यह क्या इतनी जल्दी सब भूल गए, आज का राशिपल सुना था ना, रादे पनेची क्या कह रहे थे, कोई क और अब कर दू को अजया है यह को तो मृट अशक पार ने केमपस के पाटी में जा रहा हूं, सब भाद मिलू आपसे I'm in love with the shape of you, push and pull like a magnetic Hi Hi Baby How are you? Looking good? Please come Wow, she's hot Relax here, for few minutes Yeah लोग जोग लोग आखने इसाव इसाव लोग अबारा की जिला न कभने हैं अरूप, लोगो अर वहाँ अर्वाब अर्वाफिव अर्वाफिवाब अर्वाफिवाब अ आभू सकता है वलत हो, हम आप खराग दो. जauen师 두कों है pessoal म्यंट सकती है? इसकर को अ झार को को फ्रोल्ड आपे प्रहूट क्लीहीतの है? मैं आप में तो डॉक्टर, प्लीज डॉक्टर, ऐसा कीजी की दर्थ खत्म हो जाए, इस लड़की के साथ मेरा आज का प्रोग्राम से ठाए, और अब ये हो गया, प्लीज डॉक्टर, जितनी फीस है यो उतनी ले लीजी, लेकिन ये दर्थ जल्दी से खत्कर दीजे डॉक्टर, खत्कर रॉक्ष, जिए जल्कर, इस लोच्छा के टाए, लोग के विच्टर, जब गारी ठीक प्रोवरी, पुर्टी-एट आवर्स, टॉक्र नाहिए, जिए गॉड़्स, 7-6-3-2-2-2-3-2-4-2-3-2-3-2-4-2-3-3-1-2-4-2-2-4-2-4-2-3-2-3-4-2-1-2-4-3-2-2-3-4-2-2-4- मतलब पापा निजेक्शन दिया था उस वजे से मैं दो दिन तक ने उठा पता है डैड ने जो खतरनाक इन्जेक्शन दिया था उसका दर्ध अब कम हुआ पर तू ने जो किया उसका दर्ध हमें अभी भी है देख तुझे इस तरहा गली-गली गल्फ्रेंड ढूंडने के ज ज्यादा नाटक मत कर और लड़की देखने के लिए चल नो मैं नहीं आऊँगा आने की जरुवत भी नहीं है अच्छा लोग यहीं आ रहे है आपके घर पर हम आये हैं पहले आप हमारे घर आ जाते तो अच्छा रहता है अरे ऐसे धक्का क्यूं दे रहे अपने बेटे को दर यहीं बात करो ओके आपको क्या पसंद है कावेडी वाट माफ कीजिए जब लोग लड़की देखने जाते हैं तो सबसे पहले नाम पूछते हैं ना ओके तो क्या पसंद है आपको पैराडाइस बिर्यानी मुझे बहुत पसंद है तो हर दिन एक हफता एक महिना एक साल जब पसा लगेगा चीची मैं बोर हो जाओंगी जी सही कहा उसी तरह लाइफ लॉंग एक ही लड़की के साथ गुजारना मेरे लिए बोरिंग हो जाएगा इसलिए मुझे ना बुफे पसंद है जहां पर अलग अलग चॉइसेस होती है नॉर्मल मिल्स मुझे पसंद नहीं आती है तुम मेरी बात मानो तुम अपनी जिन्दगी को किसी एक के साथ शेयर मत करना है एपी रहो फ्री रहो और जो अच्छा लगे उसके साथ रोमैंस करो हैपी लाइफ का यही सबसे अच्छा फंडा है आपका ये बेटा किस तरह की बाते कर रहा है वो भाई साब अंकल जरा ठ क्या ना बॉल अच्छे लाइफ में यह परवर नहीं होना चाहिए हैपनेस होनी चाहिए इसलिए यह शादियवादी मुझे समझ भी नहीं आती बट एनिवे थैंक यू सो मच नाइस तुमीट यू बाई नमस्कार चलता हूँ अरे बिटा कह रहते संसकारी है अप लोग प कितने भी बड़े सेक्स डॉक्टर क्यों नहों सेक्स अजुकेशन की किताबें बिना सोचे समझे उसके सामने ही लिखने बैच जाते थे अप इसलिए अपने जीवन का असली अजुकेशन चोड़कर यह सब करने लगा है वो अब बता नहीं मेरा देखा हुआ सपना पुरा हो पाएगा यह नहीं अब उसकी शादी तो दूर शायद उसकी शादी का कार्ड भी नहीं देख पाऊंगी हेई, कल मेरी बहन की शादी है, कल तुम सब जरूर आना, तुझे काट नहीं दूँगा, तुझे आने की कोई जरूरत नहीं है, वो क्यों, वहाँ लड़कियों को प्रॉब्लम हो गई, तो मेरी बहन की शादी रुख जाएगी, सरही का यार, पिछली बार शेखर की शादी मे जाएगी, पुरे टाइम रोती रहेगी, मेरे लिए तु रोती नहीं है, तेरे ना आने से रोएगी, कन्फर्म रोएगी, तु नेक्सीन देख, अपनी शादी में तुझे खुश होना चाहिए, रो क्यो रही है, मेरे आसपा सहलिया होनी चाहिए लेकिन या तो बढ़िया रोह नहीं तो और क्या करूँ, मैंने सुचा था कि मेरे सारी सहीलिया मुझे छेड़ते हुए मंडब तक लेकर जाएंगी, पर वो सब तो मूवी देखने चले गई है, अगर आपको यहां पर तिल होता ना, तो काट्रीना, दीपिका, आलिया केजिकर बॉलिवन में आप हो अच्छा, इसका मतलब है आप फोर ट्रैक हाइवे जैसी है, आपका दिल बहुत बला है और आप चार लोगों से प्यार कर सकी है, मुझे तो कोई तिल नहीं है, अगर तिल नहीं है तो कोई बात नहीं है, अपना हाथ दिखाएए, मुझे शर्म आ रही है, फिर तो आपका इसदूर यहाँ पर होगा, चाहँ तो देख लीजे ना, देखो ना, अरे हाँ यहीं पर है, आप तो ग्रेट हो सर्च, वेट प्लीज वेट, आप सब लोग साथ में आएगे तो प्रॉब्लम हो जाएगे, इतना एक्स्पिरेंस नहीं है ना मुझे, एक एक कर के आएगे त तो फर्स्ट कोन आएगा? मुझे यहाँ पर है, यहाँ पर है, औरे बाब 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 नहीं बोलूँगा, अरे टेंशन मत दो प्लीज बताओ ना, आपको नीन नहीं आ दिया ना, क्यों? आपका पती तो बिस्तर से उतरता ही नहीं होगा, इ अरे तो मैं शादी के मंदब के नीचे थोड़ी हूँ, यहाँ पर वैठाओं, बच्चे लोग उपर रहो, गीता कहा है, पर कोई लड़की वीक्निस के बिना कैसे हो सकती है, संध्या, जरह होग निकालना, प्लीज जल्दी आना, ओ, I'm sorry, मैंने पीछे से देखा ना, लगा शायद मेरी बीवी होगी, इसलिए, आपकी शादी हो गई है, हुई तो नहीं है, पर होती तुम बिल्कुल आप जैसी होती, सिद्धु जैसी क्वालिटी जाप में बहुत है सिद्धु? मेरे घर के सामने रहने वाला कुट्ता, वो बिल्कुल आपी की तरह दुम हिलाते रहता है, और आगी पीछे भोगता रहता है, वाव, ग्रेट डाग, वैसे आपने अपना नाम नहीं बताया, जब मेरे पिताजी ने मेरा नाम रखा था, तब उन्हों ने मेरा तीन बार मेरे कान में बोला था, और एक आखरी बात कही थी, क्या का था? आलतुफालतो लोगों को अपना नाम मत बताया, ओ, ग्रेट फादर, सिद्धु की तरह है, ठीक है, मैं अपना नाम आपको, कोई ज़रूत नहीं है, ने, वेट, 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 प्लीज यहीं हे रुखिया, रुक जाएए, हालो, तुम तो एक ही डालोग से लड़की को भसा लेते हो, फिर इतने डालोग के बाद भी लड़की क्यों नहीं फसी, अरे हाँ लड़की एक जैसे थोड़ीया होती है, लड़कियों की कई पचातियां होती है, मेरी दखा उस लड़क के लिए मैं बस में चड़ा था तिकेट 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 दीजेगा अरे आप स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक यह ही टिकेट ले सकते हो ना फिर हर स्टॉप पे क्यों अगर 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 अपको बात करता तो बार-बार आपको देखने का यह खुबसूरत मोखा ने लिए वाउ, what a surprise मैंने कहा था, हम दोनों का ही जन्मो जन्मो का कोई रिष्टा है अगर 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 नहीं होता तो हम दोनों या इस बस में कैसे मिलते क्या अजीब इतिफाक है ना God must be crazy सुनिये, मेरी सीट पर बैठ जाहिए No thanks, आप बैठ जाहिए आप यूँ खड़ी रहे और मैं बैठ जाहू मुझे नहीं अच्छा लगेगा आप खड़े रहे और मैं बैठ जाहू मुझे अच्छा नहीं लगेगा अरे, मैंने बुलाना में कड़ा रहा हूँगा आप बैठ ये अगर बैठेंगे तो साथ में बैठेंगे अरे, सुनिये सुनिये, प्लीज दोस्ति कर लीजे हलो, बार्बी डॉल प्लीज मेरी बात तो सुनिये एह, मिस्टर फ्लर्टिंग हाँ अजीब है मैं आज तक यही सोच कर उससे फॉलो करता रहा कि वो सबसे खूबसूरत लड़की है लेकिन आपको देखने के बाद मुझे लग रहा है कि मैं कितना गलत था कहां वो अपने बारे में सोचने वाली और आप दूसरों के बारे में सोचने वाली एह, सर्च बताना क्या मैं उस लड़की से ज़्यादा खूबसूरत हूँ कोई किसके लिए कितना खूबसूरत है ये दिल और दिल के बात है दूसरों को समझ भी नहीं आएगी बाइद उवे, अगर यहां से राइट जाएं और उसके बाद ले ले लें तो क्या आपके दिल का रास्ता मिल पाएगा मतलब यहां से सीधे राइट जाकर आगे से लेफ्ट ले लें तो क्या वहां से आपके दिल का रास्ता मिल पाएगा तुम्हें ड्राइविंग आती है आती है तो मैं तुम्हारी ड्राइविंग देखना चाहती हूँ अच्छा कार में जाने के बाद फिर क्या हुआ काश की आपको पता होता अगर पता होता ना तो हमारा चिंटु अभी यहां बैठा होता और हमारी कहानी सुन रहा होता पर मैं क्या कर सकती हूँ सिर्फ सोच ही तो सकती हूँ ना सोच सोच कर ही अपने मन को तसल्ली देती हूँ हाई मेरी किसमत भागयवान गहराई में मत जाओ तुम सिर्फ कहानी ही सुनो हम कहां जा रहे हैं अरे बदाए ना आपको कहां जाना है अरे बेटा मुझे लड़की समझ रहे हो क्या मैं भी लड़काई हूँ क्या खाल लड़का उदर उदर चल देखो सुनो बेटा थोड़ा एड़्जस्ट कर लो ना प्लीज मेरी इस हालत की वज़ा है सिर्फ मेरी बीवी यह सब उसकी वज़ा से हुआ घर पर बिना किसी टेंशन के फिर आराम से सो सकती हूँ वो मुझे पागल की तरह प्यार करती है कुछ हो गया तो परदाश नहीं कर पाएगी चुप बेटो बस बीवी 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 तुम्हारे पास और कोई टॉपिक नहीं है क्या हाहा रुको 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 जैस्मीन फ्लोरेस्ट जैस्मीन मेरी वाइफ को सॉर्री बस लगता है अथे कर नहीं देखा है ओ माय गॉड्ड मैंने अभी अभी एक बहुत ही खुबसूरत चंदरक्रहन देख लिया वाट आप में आम वाचिंग अ लुनर एकलिप्स दर्ती पर चंदरक्रहन कहां पर है मेरी आखों के सामने इतना खुबसूरत चांद मुझ से छुपा कर क्यों रखा है यह राहुक का बड़ेगा पता नहीं अखरी ग्रेहन कब खेतम होगा I knew it's you मुझे बता था मैं चांदा था कि यह आप ही है इसलिए तो पलेट कर पीछे से देखा खेर यह बताए आप नकाप पहन कर क्यों गूम रही है कोई रोमांडिक क्राइम तो नहीं किया रोमांस नहीं है ओनली क्राइम स्टोरीज ओ वाट सच में कोई मुझे बहुत प्यार करता है और अगर मैने उसे प्यार नहीं किया तो वो मेरे फेस पे आसिड डाल देगा इसलिए यह पर्दा है कल से आपको पर्दी की जुरत नहीं पड़ेगी क्योंकि अपसे मैं फॉलो करूंगा कमों ड्रॉप कर देता हूं वैसे मुझे ड्रॉप करने वाले पसंद नहीं है ऐसी बात है क्या चले लिफ देता हूं दन इस ओके आप ऐसे क्यों बैठ हुई हैं अगर आप ऐसे करोगे तो ऐसी बैठना पड़ेगा न यह क्या हमारे बीच में कोई दिवार है क्या बिल्कुल अभी खड़ी की है मैंने आप तो बहुत शार्फ है इस तरह के लड़कों से बचने के लिए शांफ रहना पड़ता है आप बाते हैं बहुत अच्छी कर लेती हैं आप ड्राइविंग बहुत अच्छी कर लेते हैं आगे रोख दीजेए ओके थैंक्स अ बाई रुकिये मेरा नंबर तले लीजे वो क्यो कभी वो एसेड वाला आपको फॉलो करने की कोशिश करे तो मुझे फोन कर दीजेगा मैं कि अच्छी सकते हैं यहाँ आजाओंगा 9000..? 9000.. I love you.. I love you.. …what 99000 143.. 9000 143..岁 OK bye.. हलो.. एलो.. यह तो इसी क्या आज लग रहे है? पोन क्या है मतलब इसके दिल में कुछ कुछ हो रहा है अलो, लता मंगेशकर जी, ओ माइगाड, आप इस वक्त मुझे फोन कर रही है, मैं लता मंगेशकर नहीं हूँ, क्योंकि उनके लावा और किसी लड़की का फोन नहीं आता मुझे, वैसे आप कौन हो, वही, आपने जिसका हुक निकाला, जिसे लिफ्ट दी, और नंबर भी द सुप्रभाद रेस्ट्रांट में आईए, फिर बताते हुके, क्या बात है, आपने फोन किया था, एक काम है करोगे क्या, हाँ, बताए क्या करने, ओफिस में जो मेरा बॉस है ना, वो मुझे बहुत टॉर्चर करता रहता है, बद्धमाश उस कितनी हिमत, उसे मार ना है, मा इसलिए वो किसी भी लड़की को टॉर्चर नहीं करता, मेरा कोई बॉइफरेंड नहीं है ना, इसलिए वो मुझे टेकन फो ग्रांटेट समझता है, अगर पॉसिबल हो तो सिर्फ दस मिनिट के लिए मेरा बॉइफरेंड बनने की अक्टिंग करेंगे, अक्टिंग करनी है हाई हाई बेवी जयादा हो रहा छोड़ो ज्यादा हो गया इतना है इतना है इतना नहीं करूँ तो बॉस को शक हो जाए गा बैसे बॉस है कहा राइट साइड ब्लीव कोट राइट साइड ओ आपकर रैट साइड मेरे लिफ साइड मेलेट होगया तो तुम नाराज होगया सॉरी बेवी इस ओके, ओवर एक्टिंग मत करो अच्छा बताओ, वो देख रहा है क्या देख थो रहा है, पर जल जल के खाक हो रहा है सर यह तुमने मेरे और किया वोटरमिलर नहीं है, स्ट्रॉबरी है वो देख रहा है क्या अरे, तुम्हारे गाल पे टीशे से पूचाओ मैं कब से सोच रहा था कि भग्मान ने यह यह जीप के हो दिया आज पता चला किसका यह काम है विदा डर्लिंग, कल रात तुम रूम में अपना समान भूल गई थी मेरा समान? हाँ, एक मिनट हैर बैंड, रिस्ट बैंड, लिप्स्टिक ओव, एक और चीज है, मिझे शर्मा रही है तुम यह भी भूल गई थी इतना केलिस नहीं होना चाहिए, बेबी अपना समान भूल जाती हो, कहीं और Hai कोई बात नहीं, क्या है, मेरा कोट चोरी हो गया, यह? क्या है, क्या है? क्या है, क्या चाहिए आध नहीं यार, रूम चाहिए, तो कहतो पैया पख़़़तू पकडो, आरे यार मने तो, फिर भी नहीं मिलेगा, ही ए ए शोर यार है, आच्छा, तु बलाओ से, चुचु हुआ, आजा आजा, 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 ये चुचु क्या है? मेरे प्यार का नाम, हे, क्या? का जोल अनुष्का मैं सबको इसी में देखता हूँ यार आज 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 जाना इसे तुम अपना ही बेडरूम समझो अरे बेठो ना बेठो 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 मैं भी पतीव रता हूँ क्या लवा मुझे कोई हाथ लगा यह मुझे बद्दाश नहीं तो अब क्या करें यह लगा ले अब होके है ना हाँ एक मिनेट रुको ऐसे मास्क मिलते हैं क्या तुम ऐसे क्यों पूछ रही हो आप चुप रही है ना अगर टाइम मिले ना तो तो र रणवीर सेंग के तो वरुन धवन के मास्क मुझे लाकट देना ना भाग्यमाल चुप रही है अच्छा बता उसके बाद वो लड़की दुबारा कब मिली तुमसे एक रात उसने फोन किया और कहा कि उसके घर में कोई नहीं है और मुझे अपने घर पे पुलाया हाई वो हमारा पडूसी है डॉक्टर वो कबसे मचे लाइन मा रहा है मेरी बॉस को सबग सिखाय था ना तो जरह इसको भी तुम सौरी जी मुझसे बार आक्टिंग नहीं होगी लास्साइम किया तो बहुत फील हुआ था मुझे सच में करना है तो बोलो आग लगा दूंगा कोई जरूत नहीं है मैं आक्टिंग करूँगी और तुम सिव खड़े रहना समझ करें मुझे कुछ कुछ फील हो रहा है उसको भी मुझसे कंट्रोल नहीं हो पाराजी वो अपना कंट्रोल कपका हो चुका है कहीं मेरे दिल का ट्रांसफार्मर भट ना जाहे उसे शौक लग गया और वो चला गया है आपने तो मुझे डिस्टरप कर दिया 80% डिस्काउंट से लगा कर पूरी शॉपइंग करवा दिया और मुझे कैरी बैक भी नहीं दिया ज्यादा इच्छायर रखना अची बात नहीं है अच्छा तो आपने मुझे इसी काम के लिए बुलाया था हां मैंने तो इसी काम के लिए बुलाया था एनिवें थैंक यू यहां से आप बाहर जा सकते हैं अभी तक तुने लड़कियों के नीन धराम करके रखी थी लेकिन इस लड़की ने तेरी नीन धराम करके रखी है लगता है इसने तुझे बहुत साथ अपसेट किया है मुझे डिस्टर्ब किया है उसकी याद आ रही है यार याद मत कर भूल जा उसको और किसी लड़की में फिटाम हो ऐसा हो ही नहीं सकता अगर लड़की में वीक्निस ना हो, मतलब वो सबसे हटके है, ऐसे लड़कियां बातो और मैजिक से नहीं फसने वाली, इन तक पहुंचने के लिए प्यार वाला रास्ता ही सही रहेगा, मतलब तुम मुझसे प्यार करोगे, बोलूगा कि प्यार करता हूँ, हाई, हाँ, है, बिना पूछी बैट गय, फ्रेंड से भी पूछना, हम फ्रेंड का है, मैंने तो तुम्हें फ्रेंड माल लिया, तुम्हारे बारे में अपनी वाइफ को भी बता दिया, चलो सिगनल चालो हो गया, अच्छा ये बताओ, तुम्हारे बुरके का क्या हुआ, आपको इस बात का ख्याल नहीं है, अरे पता है यार, वाइफ ने सोचा था चेहरे से बुरका हटाओंगा, तो वो खुद भाग जाएगा, शीज वरी इंटेलिजेंट यार, सुनो दोस्त, जरा वहाँ पर गाड़ी रोकना, आज की भजिया बहुत अच्छी मिलती है, लेक तेरा मवस्या, धोखा दर्द, ये सब कुछ भी पतनी के अंदर ही होता है, मुझे अच्छी तरह पता है, अबे काम करो, उत्रो, उत्रो, जा के भजिया खाओ, ये घर 4-10-99 है ना, लगता इस कालोनी में ने पोस्ट मैन आयो, नहीं बिलकुल नहीं, तो क्या जनसंख्या क ज़िए गड़ना करने वाले हो, जी नहीं, वो भी नहीं हूँ, कोई भी हो, आजाओ, बैठ जाओ, कमपनी दो, वैसे ये एड्रेस थो ठीक है ना, अरे भाई, पहले आओ, बैठ जाओ, यहाँ, आजाओ, लो पहले पानी पीओ, पानी पीओ, रॉंग एड्रेस, रॉंग तुम्हाए सही हो, जो पीओ वो गला था, यह पानी नहीं है, बोतका है, तो फिर दो गलास क्यों रखा हूँ है, वो एक्चुली मैंने पीना छोड़ दिया है, अपने पिता जी की आत्मा को शान्ती देने के लिए उनका साथ देता हूँ, और वो गलास? अरे हम दो लोग ह गइना? वह पूँ हूँ हेगज, उसतिन मुझे हुक निगालने के लिए अपने पास आने पर मजबूर किया मेरे साथ अधर मेरा स्थील तोड दिया मेरे साथ ऐसा क्यों किया यह रहन? वैं, पीता हूँ, मेरे साथ हो इसा कुछ नहीं करती, फिर यह क्या बोल रहा है? अरे सुनो, प्रैक्टिस छोड़ दिया है, फिर भी मैं वकीली हूँ, उसके साथ प्रैक्टिस की क्या ज़रूरत है? मुह बंद करो अपना, ये कौन है जो पीकर आया है? नहीं, आने के बाद पीया है, मतलब ये आपकी कर्टूथ है, अरे घर में जो आता है उसको पानी पिलाते हैं, तुमने इस से दारू पिला दी, अपने उम्र का थोड़ा तो लिहास करो, अरे तुम तो, तुम तो गीता हो ना, आप कौन है? मेरी वाइफ है, सुरेखा, ओ, व मेरी बेटी फास्ट जानता था, पर सुपर फास्ट हो कि मालूम नहीं था, हमारे साब ने ही बेडरूम में लेके जा रही है, इतना डरो मत, वो उसे बेडरूम में नहीं लेकर गई है, बातरूम में ले गई है, अब देखो, कौन कैसा देख रहा है, आज जिससे भी देख तुम्हारी प्यार में। गीता, आखिर ये लड़का है कॉण 108 क्या पात ही गीता, मेरे नाम की जिगे है, एम्बूलेंस नेंबर की बता रही हो एम्बूलेंस नहीं, मेरी बेटी को आई लब यू बोलने वालो की लिस्ट है अंकल मुझे लिस्ट में पसंद नहीं है, मुझे तो दिल में रहना पसंद है, मैं जब तक जंदार होगा, सिर्फ तुम से प्यार करूँगा, मैं यहां तुम्हें प्रपोस करने आया हूँ सॉरी, मुझे से प्यार करने के लिए बहुत कॉलिफिकेशन होने चाहिए, कौन कौन सी? चलो न, बताती हूँ मैंने सुचा था कि हम रोमैंस करने के लिए किसी रेस्टराण में जाएंगे, कॉफी शॉप में जाएंगे, और तुम तुम मुझे यहां हॉस्पिटल में लेकर आ गई सर्, इसकी वर्जिनिटी टेस्ट कीज़े वर्जिनिटी टेस्ट? अकर तुम मुझे इतना प्यार करते हो, तो वर्जिनिटी टेस्ट करने में तुम्हें हर्ज ही क्या है? ओ, गुड पॉइंट और अब वर्जिन हो या नहीं हो इसके बारे में डिसाइड करने के लिए हम लोग कॉफी दे में जाएंगे करेक्ट है, करेक्ट है, मैं बस अभी आ है आप तो यह पक्का भागने वाला है सुनिए हां क्या वर्जिनिटी टेस्ट में आप मुझे वर्जिन अप्रूफ कर दीजेगा ना यादियों के दस साल फो गए और बच्चे भी ओगए है पिर भी मैं वर्जिन हूं तो तू क्यों नहीं हो सकता वट यह सारे टेस्ट लड़कियों के लिए होते लड़कों के लिए नहीं ऐसा एक्या हाँ हलो, क्या हुआ, कहां जा रही हो, चलो टेस्ट करवाते हैं न आप तो भाग गये थे कौन आप मैं, मैं भागा, क्या बात कर रही हो, टेस्ट की बात थी और टेस्ट कराने से पहले, मैं शावर लेकर फ्रेश होने किया था जूट मद बोलिए, जिब आप डर गए थे ना, तभी मैं समझ गई थी, कि आप वर्जिन नहीं है, हलो मिस, जितने भी मर्द है ना, इस पुरे इंदोस्तान में, उन सभी का वर्जिनिती टेस्ट करवा लीजे, सिर्फ मैं ही मिलूगा आपको वर्जिन, मैं तो बिना डर के किसी भी बोड़ी पार्ट का टेस्ट करवा लीजे, मैं रेडी हूँ, लेकिन अगर आप अपने दिल में मुझे जगह नहीं देंगे ना, तो मेरा दिल टूट जाएगा, सुनिये ना, यकीन कीजे मैं वर्जिन हूँ, प्लीज, मैं जूट नहीं बोल रहा हूँ, प्लीज, थैंक्स लॉट यार, तुमने मुझे पर विश्वास किया, विश्वास किया? और नहीं तो क्या, मुझे पर विश्वास किया, तभी तो मेरे गले आगर लगिया, नहीं मैं तो उससे डर कर तुमसे गली लगी हूँ, किस से? इस तरफ ही आ रहा होगा, उसके हाथ में अच्छे से देखो ना प्लीज कोई नहीं है I'm so much thankful to you उसे देखकर मैं बहुत डर कही थी इससे ले आकर तुम्हे हग किया तुम्हे समझ का रखा है मुझे कोई खिलोना समझ रखा है जो मेरे साथ खेलती जा रही हो मेरे एमोशन के साथ मसाग कर रही हो हग करती हो फिलिंग्स बढ़ाती हो और फिर छोड़ देती हो क्यों करती हो इसा मेरे साथ तुम्हें पता है न तुम्हें देखते हैं मैं वीक पर जाता हूँ पर तुम्हें क्या मेरे दिल का क्या Sorry आपके साथ इतना जादा वक्त गुजा रहा है बाई किता कहा हो तुम्हें वो लड़का तुम्हें परेशान तो ने कर रहा नहीं मा उससे मिलकर उसे पकड़ने का प्लान बनाया है मैंने अभी जो हुआ है न वो सब कुछ रेकॉर्ड किया है मैंने पर अच्छे से बताऊंगे उसे कि मैं कौन हूँ यो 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 कैसे तुम लोग अभे तु तो हमेशा 2020 खेलता है सुनाय आजकल टेस्समैस खेल रहा है हाँ यार अजीब बंदी है लंबा टेस्क ले रही है क्या विकेट गिरेगा क्या विकेट गिरेगा जब मैं प्यार के साथ बॉलिंग करता हूना संतोष मेरा वुट-बी हसमें मेरा वेट कर रहा है नहीं जाओंगी तो उसे बुरा लगएगा बाइग दूसले याद किया है तुझी इस ललखी ने खीचा था किसी लखी के भाई ने खीचा होगा पिटाई तुही पिटाई हुई पर पप्पियों सरी, लेकिन ये कौन थी, अरे वो कप का फेकावा दाना है यार, वैसे भी कभी कभी हमें दाना डाल कर छोड़ दना चाहिए, वही दाना फ्रूट बन कर कभी भी सामने आ सकता है, कुछ दे ठेरना यार, टाइम पास होगा, ओ, सारी यार, दूसरा दाना इंत पता है, मैं फर्स टाइम बॉल्फेंड से मिलने जा रही हूँ, थोड़ी सी टेंचन हो रही है, इसलिए मैंने तुम्हें कॉल किया, थोड़ी होशया रहना तुम, उसको जरा भी तुमने अडवांटेज दिया न, तो अडवांस हो जाएगा वो, अडवांस हो रहा है, ये कैसे पता चलेगा मुझे, अगर वो तुमसे सिंसिरली प्यार करता है, तो वो तुम्हारी आखों में आखे डाल कर ही बात करेगा, उसने हाथ टेबल पे रखा होगा, और अगर उसकी नियत बुरी हुई, तो उसकी नजर कहीं और होगी, और उसका हाथ पैंड की जेब में ह होगा, और अगर जेब में हाथ डाल के बैठा है, तो इसका मतलब ये है, कि उसके दिमाग में रॉंग इंटेंशन्स है, अगर क्लियरली बताऊं तो उसका मूड हो चुका है, समझ गई ना, ओके, वैसे तुम्हारा तो कोई बॉइफरेंड नहीं था, तो ये कहां से आ गय तुम्हारे हाथ में बहुत अजीब सी रेखाएं हैं, किस चक्रा, बेट चक्रा, बाथ चक्रा, टोटल फाइब रॉमांटिक चक्राज हैं, आइ तिंक तुम रेडी सीजन में पता हुई हो, एमा राइट? या एक्जाटली, इन जुलाई, तुम्हें कैसे पता चला? इतनी खुबसूरत लडगी को दुनिया में भेज कर, भगवान रोए बिना कैसे रह सकते थे? अध्याट टेबल पर है, तो मतलब अच्छा हैं हाई, संतुर्श कुछ का? और वाई, पाराणी को बाता हुष्छ आगी! अध्याट वाई, व्हाँ है अदे वाँ, भाराणी राछे है अध्याट याशल वीड यच्ट थे स्लेश अध्याट थे दोग्याट श्कारणी अध्याट वेली पुर्दददगी कि अज़ी बाले में तुम कुछ ढोल रही हो? आप किसे भी लड़की को देख रहे हो तो अजीब नज़रों से बढ़े हो तो अजीब नज़रों से बदशिए और दूसरी लड़की को देख टो दूसरा हाथ जेब में डाल दिया और आप मुझे देखकर, इतनी देर तक आपने जेब में से हाथ नहीं निकाला, इसका मतलब आप उन से जादा मेरे बारे में कुछ गलत सोच रहे हैं, अगर मैं थुड़ी देर यहां और बैठी तो, आप मेरे सथ कुछ गलत करोगे, मम्मी, हे, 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 रुकिये, हलो, हलो, सुनो, हलो मैडम, वो आपको बुला रहे हैं, हाई रे मेरी किसमत, हलो, तुने जो बोला था, वो करेक्ट है, लगता है मुझे देखते ही, उसका मूड हो गया था, दोनों हाथ जेब में डाल लिया, और तुझे पता है, रेस्ट्रोएंड में किसी भी लड़की को देख रहा है, तो जेब में हाथ डाल रहा है, अगर ये बात तुने ही बताती, तो फिर, हे, हाथ जेब में डालें तो मूड बन जाता है, कौन बुला तुझको, कहां से पढ़ी है तु, एक बात बता, जेब में हाथ नहीं डालेंगे, तो फिर क्य क्या रखना है मुझे अच्छी तरह से पता है तेरी शकल देखे बिना मैं एक बात बोलू तुझे देखकर तो कोई भी मर्द अपनी जेब में हाथ नहीं डालेगा अब चल फोन रख, रखो गुड गर, देखो बीबी, अगर तुम इसकी बाते सुनोगी ना तो फिर पूरी जिन्दगी अकेली रह जाओगी, समझ गई? हाई हाई इससे पहले जब भी हग किया था, एक कैमरा लगाया था मैंने और अब फिर से इसे लिए हग किया था कि मैं ये कैमरा निकाल सेकूँ क्या ये कैमरा है? या, इन 6 गंडों में तुमने क्या-क्या किया है, वो साब इसमें रेकॉर्ड हो गया इससे मुझे तुम्हारी कैरेक्टर के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा ये तो 3 मच है, किसी टीवी चैनल में रिपोर्टर थी क्या, मेरे उपर कैमरे की नजर I can't believe this लवर को सेट करने का मतलब ये होता है, कि अपनी लाइफ को हम सेट कर रहे है इसलिए इतना तो पता करना ही चाहिए No, देखो, मैं बरदाश्ट नहीं कर पाऊँगा तुम मना करोगे, तो भी मैं देखूँगी तुम्हारे इस डर से पता चलता है, कि जरूर तुमने कुछ गलत किया है तुम मेरे प्यार को कबूल कर लो, इसलिए मैं बाबा के पास भजन करने के लिए बैट गया था इसलिए आजकल की लड़किया ना बैट वॉइस चाहती है आप मेरे जैसे भक्तिभावाले इंसान को कई रिजक्ट न कर दें, इसलिए देखने के लिए मना किया था नो, यह पॉसिबल नहीं है, सम्धिंग इस रॉंग सुनिए प्लीज मेरी बात तो सुनिए उस लड़की ने तुम्हें गले लगाया तो कैसा एसास हुआ था उससे पहले जो भी लड़किया मुझे हख करती थी तो मुझे फील होता था पर जब उसने मुझा किया तो डाउट हुआ था गले लगने में भी अंतर होता है क्या अच्छा गाना गाने के बाद वो लड़की तुमसे प्यार कने लगी क्या तुमारी स्पीड बहुत ही फास्ट है इस्क्यूज मी यह वालट जब तुम मेरे पास आई तो लगा जिसस्वर्ग खुद मेरे पास आ गया हो यखिन नहीं होता तुम्हारे जैसे इतनी खूपसूरत लड़की मेरे सामने खड़ी है शिट बहुत बड़ी खलती हो गई तुम्हें लिप्स देने के बज़ाए उन्हें स्ट्राबरी देना चाहिए था इतनी खूपसूरत लड़की को तो दिल करता है हमेशा प्यार करो एक सेकंड भी वेस्ट ना करो वैसे तुम्हारी पसंद का गाना कॉंसा है इस इस फो यू सिर अहां बेस्ट अफलाग गीता कमार प्लीज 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 तुम्हेल प्लीज तुम्हेल गीता गीता, रुको, प्लीज रुको पॉस्ट गीता कहां जा रही हो गीता मेरी बात तो सुनो यार प्लीज जाहिए कुछ चंफूजन है लेट निएकस्प्लेइन वाट अ सप्राइज हाई संतोष कितने दिन बात मुले तुम कौन हो तुम मैं कौन हूँ मजाग कर रहे हो हम बैंगलो रैपोर्ट में मिले थे रेस्टराउन में हम लोगों ने रोमांस भी किया था अरे मेरे कमर के उपर जो टैटू था उसको तुमने किस किया था याद नहीं है मैं आघ्रावाद जब से आया हूं तब से झूमें डून रहे हूं कि हम मिलेंगे और कभ करेंगे फागों की तरग है तुम्हें झूम्म रहे हूं थे पूमम कर रहेूं हे झो उसम नहीं मुझे देखते ही जेब में हाथ रख लिया था उस दिन फोन पर भी तो यही था ना ऐसे लोगों से तो जितना दूर रह उतना ही अच्छा होता है वैसे भी मेरे सेमिनार का टाइम हो रहा है निकलती हूँ देखो तुम मुझे दस प्रिट ले छोड़ दो मैं सिंदगी भर त अच्छा नहीं होगा तुम्हें आकर मुझे से मिलना पड़ेगा ओके आंटी फिर मिलते हैं वो मेरी आंटी है उनके बच्चे से मेरी बंती है और वो जो उस रूम में थी ना उस लड़की का आज बर्द है तो मैं उसे सप्राइज देने गया था और जो लड़की तुम से पकड़े गए सिग्नल के राइट साइड में जो लड़की थी तुम सिर्फ उसी को देख रहे थे लेकिन सिग्नल के लेफ साइड में मैं थी जिसे तुमने देखा है नहीं संतोष तुमें एक बहुत बड़े फ्लोट हो लड़कीयों की वीक्निस जानकर तुमोंने धोका देते हो तुम्हारे इस गेटप से तुम्हारे दिल से तुम्हारी बातों से मेरा कोई संबन नहीं है लड़कियों की वीकनिस इसके साथ खेलना तुम्हें च्विंगम चबाने जैसा लगता जो तुम्हारी होबी है तुम कभी नहीं सुधर पाओगे प्यार कोई च्विंगम नहीं है जो हर रोज तुम बदल सको लड़कियों को तुम अपना खेलोना समझते हो संतोश और यहीं तुम्हारी जिन्दगी का सच है तुम फ्लर्ट करते हो ना इसलिए सच्चा प्यार क्या होता है तुम कभी नहीं समझ पाओगे तुम ना किसी से सच्चा प्यार कर पाओगे और ना ही किसी का सच्चा प्यार स करता है प्लीज मुझे समझने की कोशिश करो गीता अगर तुमने मुझसे बात नहीं की तो यह देखो आती हुए गाड़ियों के नीचे अगर मर जाओंगा गीता मेरे पीछे एक बहुत बड़ी लॉरी आ रही है अगर तुमने मुझसे बात नहीं की तो फिर मैं इसके नीचा कर मर जाओंगा गीता अरे मर गया बाबू तू तो मर गया नहीं मरा बाबू बाबू तो यहां है वैसे वो लड़की तुम्हें इस तरह से हग करके चली गई मुझे अच्छा नहीं लगा उसके बाद क्या हुआ फिर मैंने प्यार की शुरुआद की ओके मैं तुम्हें एक चांस दूँगी कल इ बस बस यही पर यही है तुम्हारा एक्जामनेशन सेंटर मेरा एक्जाम देना होगा हां मेरी तरफ से तुम्हारे लिए आखरी चांस बस यहां 10 डेज का स्टे करना होगा 10 डेज अगर तुम चाहते हूं कि मैं तुमसे प्यार करूं तो तुम्हें यह एक्जामनेशन पास तुम मुझे लगा कि हम बाहर घूमने के लिए जा रहे हैं इस तरह इस एक्जाम देना पड़ेगा सोचा नहीं था पर एक बात बनूँ तुम्हारे लिए मैं कोई भी एक्जाम देने को तयार हो अल दे बेस्ट पर वो एक्जाम है क्या बड़ा इंट्रेस्टिंग लग रहा है अरे ऐसी क्या देख रहा है यह एक ऐसी दुनिया है जहां लड़किया है तेरे और बेरिसीवा और कोई लड़का नहीं इस लड़के ने हमें पकड़ के रखा है सच में कितना मजा रहा था लेकिन मैंने इस सरे आम एक लड़के को हग किया अगर ये बात मेरे बापा को बता चल गई तो मुझे काव लेकर चले जाएंगे अब मैं क्या करो? क्या करो? तुम रुको ए क्या है इतनी लड़कियों को तुमने फ्रे में हग कर लिया तुम्हारे वहां पर यानि तुम्हारे दिल पर तेल है क्या? इतनी सारी लड़कियों ने तुम्हें हग किया फिर भी तुम्हारा मू नहीं खोला? सिर्फ एक लड़की हख करें तो मू नहीं खुलता है और इतनी सारे लड़कियां एक साथ कर किसी को हग कर ले तो दिल धरक ना बंद कर दे लेकिन मेरा दिल तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉंग है तो धड़क रहा है हाई आप सुन रहे हैं 94.3 रेड एफेम फ्यू मिनिट्स बैक हमारे लेडी स होस्टल में सेक्स फीट, सेक्सी हैस्टाइल, फ्रेंच कट डाड़ी और जेरो परस्टनालेटी वाला एक लड़का अभी अभी एंटर हुआ है वो यहां क्यों आया है किसली आया है उसी से पूछते हैं हलो, अपना मुह बंद कर मेरी मा, यह रेडियो जॉकी बनना चाहती है महरतों के जॉकी अंडर्वेर पहन कर घूमती रहती है पर वर्क आउट नहीं हो रहा है वैसे आप बिना कुछ पूछे सारी डीडियल्स क्यों दे रही है यह बिना पूछे ही सब कुछ दे देती है अरे, यह क्या डिस्टिबंस है मुझे सोने भी नहीं देते, मुझे डिस्टिब हो रहा है ना यह है सॉफ्टवेर सुगना रात भर ड्यूटी करके, दिन भर सोती रहती है कोई बात नहीं, सोने दो इसे अरे, तुम डरो मत, इसे नीम में किस करने की आदत है क्या दोस्त, लगिज लेकर आयो, किसको भगाने का इरादा है अरे, वो बात नहीं है, लगता है हमारे होस्टल में कपड़े धोने के लिए धो भी आया है अरे, मैं बताती हूँ, यह हमारी लेडिस होस्टल का वोडन है तुम्हारा नम संतूश है ना अच्छा यह बात है, एक्जाम बुलकर वजी आपर वोडन बना दिया गया है यह हम संतूश अरे, अगर मेरे पापा को बता चला तो मुझे यह रहने नहीं देंगे तू ज्यादा डर्मत, पिताजी को जॉन साही मा आप यहां से सीधे जाएंगे ना वहें वोडन का रूम है आप जाएंगे चेर्स अरे, हम लोग पी रहे हैं और अगर वोडन नहीं पिये का तो अच्छा नहीं लगेगा यार अगर हम पी कर टली होकर गिर जाते हैं तो बेड तक लेकर जाने वाला बस यही तो है यह लड़कियां तो कुछ साधा ही ओपन है कुछ करबड है राइट एक सिंगल लड़की को देखेंगे तो इसका रेप कर देंगे अब इतने सारे लड़कियों को देखकर बोल तेरा प्लान किया है है मुझे एक दाओट है लड़कियों की शाधियों जाती तो गले में मंगल सुत्र होता है पैं पायल होती देकिन नड़कों के बास क्या प्रूफ है ह। मर्दों के पास क्या होगा ? होना चाहिये प्रूफ, होना चाहिये लडकों के गाल पर पता है करते हैं, तो होनी चाहिये, यही प्रूफ है, उनका है कि ना हाँ, हाँ मिसालन, कानुन की बाद बाद मे करेंगे मुझे एक डावट हो रहा है आइटेम स्क्रफ लड़किया ही क्यूं करती है taxi लड़किया क्या नहीं करते है अएसा क्या नर्द हो गया रात को इतनी सारी लड़कियों के साथ ने प्षिछ не कर पाएं तुम मर्जात के नाम पे कलंग हो अरे यार मैं हमेशा वन टू वन ही हैंडल करता हूं यह ग्रूप में मेरा पहली बार था इसलिए समझ में नहीं आया अक्सर लोग बोलते हैं स्त्री शक्ती इस्त्री शक्ती पर आज मुझे यह समझ में आया अगर यह जो स्त्री अपने पर आजाएं तो किसी भी मर्द की इस्तरी कर सकती हैं सच में क्या हां यार इसलिए सबको ना सिर्फ वन टू वन ही हैंडल करना जाहिए डिवाइड एंड रूल फूट डालो और राज करो आप सुन रहे हैं 94.4 Red FM और मैं हूँ संतोष यह देखे एक लड़की अकेले में बैटकर आइस्क्रीम खा रही है मतलब उसका कोई बॉइफ्रेंड नहीं है मेरा बॉइफ्रेंड नहीं है पर होना भी क्यों चाहिए पता है क्यों होना चाहिए अगर तुम ना भी खाओ तो 20 साल के उमर में शैंपिन की बोटल खुलने में ही मज़ा आता है 50 साल के उमर में सोडा बोटल खुलते हैं उसमें जो गैस निकलती है और वाइन जितनी पुरानी होती है उतना जादा मज़ा आता है उसी तरह से हर मौसम में भगवान ने अलग-अलग फ्रूट खाने का मौ हाई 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 एक्जामेनेशन सेंटर बहुत पसंद आया तुम्हें इसलिए ब्राइड लग रहे हो वैसे आज मैं यहाँ एक्जाम पेपर देने आई हूं तुम्हें दे दीजे पूरे नंबर लेकर आऊंगा इतनी खुबसूरुत लड़कियों की बीच में रहकर भी बहाराना यही तुम्हारी परिक्षा है एक बार फिर से बोलिये इतनी खुबसूरत लड़कियों की बीच रहकर भी अगर तुम बिना किसी गलती के बिना किसी के साथ कुछ भी गलत किये बहाराना यही तुम्हारी परिक्षा है अगर इस परिक्षा में आप पास हो गए त एक्जाम तुम्हारे लिए मुश्किल रहा होगा ना पर तुम्हारी जगा मेरे पती होते ना तो बहुत एसी लीपास हो जाते फिर भीW हो जाते है अ तुम बोलते रहो अरे बुक सेधी पकड़ो आख मिनित के लिए अपनी अपनी बुक साइड में रख दो पता है हम लोग एक बहुत इंपोर्टेंट सब्जेक्ट मिस कर रहे थे अब लाती हूँ इंसान को भगवान ने हार सीजन में इंजॉय करने के लिए एक फ्रूट दिया है वो है रोमांस अगर लाइफ से रोमांस ही चला जाए तो लाइफ के कोई बतलब ही नहीं है इसलिए म यह सब तुम्हें कैसे पता चला हमारे बॉर्ड़न ने बताया क्या हमारे बॉर्ड़न ने और यह सबने के बाद लग रहे कहीं जवानी ऐसे खत्म ना हो जाए जवानी के बर में इतना कुछ बता है तो बहुत रुमांचिक होगा है हाई सर गुद मॉर्णिंग बॉर्डन Just one more time प्लीज, प्लीज, मुझे समझने की कोशिश कीजे, हाँ, सर, पॉर्डन सर, हमने अभी अपने रूम में एक होरर फ्रम देखिया सर, हम सब को बहुत जा लग रहा है, प्लीज, आज की रात हम आपके रूम में आपके साथ सो जाए सर, प्लीज, सर, प्लीज, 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 प्लीज आपको बहुत अच्छा है, सर। आपको बहुत अच्छा है, सर। मैं आपको सोगे हो, अगर पापा को बता चलेगा तो बहुत डाटेंगे। यहाँ, वही तो, बिना किसी के साथ कुछ भी गलत किये, बहार आना, यही तुम्हारी परिक्षा है। रंगीन मर्दों को मेरा नमस्कार, हो सकता है कुछ चीज़े आपको तकलीफ दे रही हो, तो उसे मिटाने के लिए हमारी मर्दानी ताकत की दवा अवश्य लें। हमारे दिल में प्यार जगाकर, अब खुद को कंट्रोल करने के लिए सार ने मेडिसिन मंगवाई है। देखती हूं, इसे चेंज कर देते हैं फिर उनकी हालत देखते हैं। पॉर्ण सा, देखिए आपके लिए पासल आया है। थैंक यू, मैं इसी के अंतजार कर रहा था, प्लीज आप जाए। थोड़ा सा पीने सही कंट्रोल में हो जाते हैं। अगर मैंने पूरी बाडल ही पीली तो दस दिन तो ऐसे निकल जाएंगे। किवाद्म, सब्सक्रार विए। अजरे वेलों जाए। अजरतो कि पूर्चोडिह थे गया। ये इए, सिल्सक्राइख गया। आज दिसीन के है, कि पूरे दिन आपके निकतने देंड़ा ह। हई। धीन सयाओ. Imस्चान vic Tallrooman, क्या हुआ, वर्डंस है कर दो. तूमेस क्या हुआ? क्यू नॉटी दयाका हुआ काके लुवपर काई क्या हुआ वर्डंस सर्फ्री रहने को कयका आप शर्मा रहे हुआ क्या हुआ सर्य है? वो कहा है कि पांच बज गया है और मेरे डैट का फोन आने वाला है तो मुझे जाना चाहिए है ना अरे क्या हो अरे लगता है वार्डन सर नहीं बचेंगे अरे कहा है पेशेंट कहा है यह क्या पेशेंट हाँ डप्टर अरे चोदेल सत्तर बार धड़कना चाहिए वो 210 बार धड़क रहा है फिर भी धड़कन नहीं रूकी वाट अवट अवट अवंडर इस आंवी का बीपी तो देखो पीपी मशीन उडने जितना है फिर भी जिन्दा है ओट अ वट अ वअढ़र अ अरे यह क्या एक नॉर्मल आदमी की शरेर में जितनी गऑभी होनी चाहिए उतनी तो इस आदमी के पेट मे है पता नहीं यह दू कैसे निकालता होगा Cash,Alme वहाँ वांड़ा वांड़ा एक्स्क्यूस में बातरूम कहा है मुझे दू मिनिक देचे अब ही कोई प्रॉब्लम ने है तरहसले इतने हॉट पेशिंट को देखकर मैं कंट्रोल नहीं कर पाई कंट्रोल करने के लिए मैं ठंडे पाने से नहाई सुनो, मौका मिले तो इसे छोड़ना ने प्लीज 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 सुनो न मुझे दबाई तुमने खाई थी ना मुझे लाकर दोगे क्या पर तुम्हें किस लिए मेरे लिए नहीं आपके लिए उसके बाद क्या हुआ हे भगवान मुझे बचा ले वाडल सर वाडल सर मेरे रूम में शॉर्ट सर्किट हो गया सर इंपोर्टन फाइल है जल्दी आये सर चलिए सर प्लीए सर चलिए ना सर जल्दी चलिए आये सर शॉर्ट सर्किट वहां नहीं हुआ है सर यहां हुआ है मेरे दिल में अब आप मुझे अपनी बाहों में भरके बहुत सारा प्यार करो प्लीए सॉरी वार्डन सर अगर आप मुझे मना कर देंगे तो मैं ची नहीं पाऊंगी एक बार मुझे समझने की कोशिश किजी प्लीज सर सर प्लीज सर सर प्लीज गीता मेरा उस लड़की के साथ कुछ नहीं है बस उसने प्रपूस किया और मैंने रिजट कर दिया यकिन करो मेरा प्लीज मैं तुम्पे यकिन कर रही हूं तुम्हें कोई मिस्टिक नहीं की है इसलिए तु तुम्हें 25% मार्क्स दी है तुम्हें तुम जीट जाओगे हलो वाट लेकिन अभी कैसे विच हास्पिटल ओके क्या होगे तुम्हें मुझे लगा तुम शादी करके खुश रहोगे यह सब करने की क्या ज़रू थी तुम्हें अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो वह बिचारी क्या करती बताओ उसे तो खुशी ही मिलती वाट हाँ किता जिन्दगी अगर अच्छी तरह जीनी है तो पैसा होना चाहिए उसे खुश रखने के लिए बहुत महनत करता था दुबाई गया पैसा कमाने के लिए और जब दुबाई से वापस आया तो देखा कि यह अपने बॉइफरेंट के साथ थी अब तुम ही बताऊ मिजी के क्या करूँगा इंसान अपनी बीवी पर कितना विश्वास करके उसे घर पर छोड़ जाता है वो जब तक घर पर ना आए लगातार उसी के बारे में सोचती रहती है और यह भावना होती है कि जब पती घर पर आएगा तो उसकी सेवा करूँगी उससे खाना परोसूँगी आपस में एक दूसरे पर विश्वास करना एक दूसरे को खुश्या देना यही रिष्टा है सच बताऊं तो हम प्यार सफ एकी इंसान से करते हैं बाकी सारे चीज़े तो एक वासना होती है तुम अपनी जिन्दकी को किसी एक के साथ शेयर मत करना हैपी रहो, फ्री रहो और जो अच्छा लगे उसके साथ रोमैंस करो हैपी लाइफ का यही सबसे अच्छा फंडा है इतना सब होने के बाद भी इसने तुम्हें माफ किया इसी का मतलब होता है सच्छा प्यार उस लड़की ने जोबी किया उसकी हरकत के पीछे वजह में आ हूँ मेरे घलत राय की वजह से उस लड़की ने अपनी जिन्दगी जीने का तरीका बदल दिया मैं तुम्हें और 50 मार्क्स दे रही हूँ मार्क्स पर यह तो एक्साम नहीं है ना पर यह व्यक्तित्व है जो बात तुम उससे चुपा सकते थे वो बात तुमने मुझे खुल कर बता ही और इसी बात के हैं 50 मार्क्स हलो लिफ्ट लिफ्ट प्लीज घिप में लिफ्ट प्लीज कैन्य जीप में लिफ्ट हलो फ्रेंट तुम मैं कोई और समझ रहा था थेंक यू, थेंक यू, बढ़ा लो फ्रेंड, यह लड़की कौन है, गर्फ्रेंड है, बहुत अच्छी है, ऐसे संस्कार वारी लड़की मेरी बीवी को बहुत अच्छी लगती है, आज मेरी बीवी का जनम दिन है, देखो, उसको फूल बहुत पसंद है, इन फूलों में उस वो क्या है जिस दिन उसे नई जिंदिगी मिली थी ना उस दिन नया जीवन देने को कहती है और इसलिए हर जनम दिन के दिन वो एक पेड़ जरूर लगाती है बेटी यहीं पर बस यहीं पर रोक दो बस यहीं पर रोक दो बेटी इतना शॉर्ट डिस्टेंस होने के बाद भी अब से लिफ्ट क्यों मांगा पता है अगर मैं एक मीनट भी लेट हो जाओ ना तो वो मुझ भूला लेती है बात नहीं करती है नाराज हो जाती है उसको कभी दुखी नहीं देख सकता मैं हमारी तरफ से भी विश्ख कीजे शूर शूर थैंक्यू माइफ्रेंड अरे वो अपने फ्लाववर्स यही पर भूल गया और दो मिनट लेट हो गया तो इतना नाराज क्यों हो रही हो इतनी छोटी-छोटी बाते पर नाराज होते हैं क्या कम ऑन डार्ली कम ऑन एक बार तो कभी माफ करदो गलती हो इसमें भूल गया था था यह लड़की है ना, इसकी फ्रेंड है, मुझे लगता है तुम्हें मेरी बात याद नहीं है, तुम्हारे बर्डे पर यही लोग गेस्ट है, चलो, गेस्ट आ गए हैं, आप लोग विश कीजिए ना, प्लीज, जैस्मिन, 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 फब नहीं रही, वो अब भी यहीं है, प्यार जो है ना, दो शरीरों का मिलन नहीं है, दो आत्माओं का मिलन है, उसका शरीरों नहीं है तो क्या हुआ, पर उसका दिल तो मेरे पास है, उसकी यादे भी मेरे साथ है, यह नो, यह यादे जो है न, इंसान के अंदर जीने की इच्छाय पैदा करती है, दुनिया में कितने ही लोग हैं, जिनके अपने इस दुनिया को छोड़ कर उन से दूर जा चुके हैं, लेकिन फिर भी तो वो जी रहे हैं, यादों के साथ जीना भी एक अलग जिंदगी होती है, जानते हो दोस्त, अकेले दुख में देखता हूँ न, तो मुझे लगता है, जिसे मैं इसके पास नहीं हूँ, कहते हैं न, अगर सच्चे दिल से पुकारो तो भगवान भी आ जाता है, लेकिन मैंने कितनी बार इसका नाम पुकारा, यह मेरे पास नहीं आती, तुम्हारी एक्जाम का कल आखरी दिन है, आखरी मिनिट तक तुम्हारी हर्कतों के हिसाब से मेरा निर्णय होगा, वाड़न सा, वाड़न सा, अरे यह क्या वाड़न सा, जब हम आपके साथ होते हैं, तो हम लोग आपको कितना सताते हैं, पर आप नहीं थे, तो मन ही नहीं लग रहा था, मेरा भी सा, सेम फिलिंग, मैंने अपनी पापा को भी पता दिया, कि हमारे यह वाड़न एक साथ हैं, और उन्हों ने कुछ कहा भी नहीं, हम सभी को हाँ बहुत पसंद हैं, पर आपके दिल में कौन है, पता नहीं है, एक बार आखे बंद करके, हमें बता दिजे कौन है आपके दिल में, हम दास ही बन जाएंगे, प्लीज, टेल मी सर, तम लोगों में सेव कोई नहीं है, ए, लगता है तो आजकल मेरे बारे में नहीं सोच रहा है, कहीं तेरा दिमाग तो खराब नहीं हो गया, वो लड़की तुझे रॉंग ट्रेक पर ले जा रही है, मेरी बात मान उसे बूल जा तू, अरे तेरे चेहरे पे बारा क्यों बज़े है, तुझे लगता है तो प्यार में पांगल हो गया है, आँ में लव अल्रेड़ी, तुम सच में प्यार करते हो, हाँ सच में, मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ, और जब से मुझे प्यार हुआ है, मैं तुमसे बात तक नहीं करना चाहता, तुम्हें देखने का भी मन नहीं करता मेरा, प्लीज, चले चाओ यार, यहां से, अगर तुमने मुझे छोड़ा, तो तुम्हारी लाइफ से थ्रिल चला जाएगा, जिसे किसे से प्यार हो जाता है, उसे कोई और थ्रिल नहीं चाहिए होता, कहता हो, एक बार फिर सोच लो, मैं कितनी भी बार सोच लूँ मेरा फैसला वही होगा, यू केन गो, बस इतना ही, बस इतना ही, तो मैं सच में तुम्हें छोड़के जा रहा हूँ, कर लार साजिना, नही ठुम्हे रहा हूँ, कर लगता है, बसुम्हे बार हो, कितनी हुआ। प्रिल कर दो, भurpose प्रिल मढ़ी से ऑास कर सक्ष़। रहा हूँ, प्रोडि़एब प्रूमया जाए्ष़। जो लड़की अचानक गायब होई थी फिर कम मिली तुम्हें अब तक तो मुझे नहीं मिले वो कहां है उसका क्या हुआ मुझे कुछ पता नहीं चला मुझे उमीद है कि आप लोगों की ब्लेसिंग से शायद वो मुझे मिल जाये इसलिए अपनी कहाने सुनाई वो तुम्हें जरूर मिलेगी तुम दुखी मत हो और मेरी भी दुआए तुम्हारे साथ है बेटा जल्दी मिलोगे उससे गुड मॉर्निंग एवरिबडी आज की इस मीटिंग में हमें आप लोगों के साथ एखास बात पर चर्चा करनी है इसलिए हम सब यहाँ हैं हमारी अंजली जो साइकॉलोजी के जरीए इंसानियत की सेवा करना चाहती है मिस अंजली प्लीज कम कि हम उन पेशेंट की बिना बताया उनकी ट्रीटमेंट कर रहे हैं कौन है वो पेशेंट क्या प्रॉब्लम थी उसका नाम है संतोष उसकी प्रॉब्लम थी अब्सेसिफ कंपल्सिव डिसॉर्डर और उसका यह उपसेशन सिर्फ लड़कियों के लिए था बच्पन से ही उस कैसे किया स्टेज वन पर उसका focus मुझ पर रहे इसका मैंने ध्यान रखा मेरे पेरेंस, डॉक्टर भगवान, डॉक्टर सुरेखा ने मेरी सायता की सेकंड स्टेज, साइको थेरपी में जो ग्रुप थेरपी इस्तिमाल करते हैं, उसको मैंने अपलाई किया उसे मैंने ऐसी एक दुनिया में भेजा, जहां उसके अलावा कोई और मर्द नहीं था पर प्राक्टिकली, वो बिल्कुल भी कोई सपना नहीं था, लेकिन एहसास दिलवाने की प्रोसेस थी, जिसमें हमारे स्टूडेंस ने मेरी काफी हेल्प की थर्ड स्टेज, प्ले थेरपी, जो हमेशा सपनों में खोया रहता था, उसे हमने बाहर नेकाला, उसको हमने लड़कियों की बिना जीना सिखाया, उसको उप्सेशन 90% कंट्रोल में लाकर, मेरी फ्रेंड की दुख भरी जिंदेगी का कारण वो ही है, ये कहानी बताकर उसे एसास दिलाया, और ऐसे करते-करते उसके अंदर के सारे अप्सेशन खतम हो गया, और इस प्रोसेस की सारी डीटेल्स इस फाइल में है, देख लीचे सर, देख लीचे सर, दे अमेरिकन इंस्टिटूट ऑफ साइकोलोजी के इंस्टिशन से फेलोशिप हासल करना मेरा अंब अमेरिका से लोट कराने तक इस हॉस्पिटल की जिम्हेदारी में डॉक्टर अंजली को संपता हूं अब तो इस हॉस्पिटल का कल्यान हो गया संजोग्या सब्स्क्राइब मैडम, मैडम, वो आ रहा है मैडम कौन आ रहा है वही आपने जिसको ट्रीटमेंट दिया था लगता है इसे सारी सच्चा ही पता चल गई है इसलिए वो सीधे यहीं पे आ रहा है वो इतर ही आ रहा है हम लोग थोड़ा गुंग जाते हैं उस तबेखा क्या हां देखा तो मैं मुझे समझ नहीं आया है डॉक्टर वो थो रहे लड़की से प्यार करता था और और इस लड़की नने उसे दोखा देदि और moment मेंट्ली डिस्टाब हो गया है हाई गीता तुम्हें पता है आज मेरी खुशी का ठीकाना नहीं है यहां पर हम लोग दस दिन के लिए हैपी ट्रिप पर आये हुए है और अच्छा लगया तो हम दस दिन और रुख जाएंगे हाँ क्या हुआ तुम बात नहीं करोगी ओ हो तुम्हें बै के अंदर रख दिया ऐसले गुस्सा हो क्या देखो गीता अगर तुम्हें कोई उठाकर ले जाएगा तो मेरा क्या होगा तुमसे दूर रहकर मैं जी नहीं पाऊंगा I love you वो मेरी वज़े से डिस्टर्ब हो गया है यह क्लेरली पता चल गया तुमने जितनी सीरियसली उसका ट्रीटमेंट किया उतनी ही सीरियसली वो तुमसे प्यार कर बैठा अंजली जब तक मैं उसे एक नॉर्मल इंसान ना कर दूँ तब तक मैं इस फेलोशिप की हगदार नहीं हूँ तुम नहीं मिल सकती अब इस अब इस फेलोशन का ट्रीटमेंट हम नोग ही करेंगे लड़कियों को डिस्टरब करने वालोगों को तुम बदल दोगी तो हम लोग किसलिए थालिया पजाने के लिए इसको ठीक करने के लिए तीन स्टेज के अगर ती स्टेज भी पास करनी पड़ी तो वो करें और इसे आम इंसान बना के अमेरिकान जनरल को फाइल भेजेंगे हम अभी आप लोग जा सकते हैं तो कि हमें उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करना है सेरफा दार की संट एजरा है वुढंहो गरते स्टार्ट जातार्टो अर्तवी द्यकर सब्साइद विच्छाइग तुम तुम काछो इंगी बगत चेठी थे अर todavía थैखेया मैंनी में डेता इस सो gaining J gutra suck के बहुत ही Sincere लबर है दूसरी ओरत जी-जॉचा जी-जा बोल रही है फिर भी सर्ड नहीं कर रहा doable मिस्टर एकराम, आप जो बोल रहे हैं, वो ये कर रहा है, अपने पागलपन में होस्पिटल को पूरा तहसनाइस कर रहा है, छोड़ो, मेरी गीता मुझे दिखाई नहीं दे रही है, तुमने अच्छी तरह से देख लिया, तुमने अच्छी तरह से देख लिया, तुमने संतोष, तुम्हारी गीता अंदर बात्रूम में शावार ले रहे हैं, वीता नहीं दिखी तो तुमने होस्पिटल का सामान तोड़ दिया, अब गीता दिख रहे हैं, तुम लोग यहां क्या कर रहे हो, मैं जानता हूँ, तुम लोग मेरी गीता को नहां तो भी देखना जा किया होगा इसने, दीदी, कैसी हो, अरे क्या दीदी, आ फिर से ड्राइवर को लेके आ गई, आपको मना क्या थाने सिलाने को, अब नहीं सुद रहेंगी, अरे यह ड्राइवर नहीं है, तुम्हारे जीजा सी है, यह ड्राइवर ही है, अरे मैं ड्राइवर नहीं हूँ, मेरी साली को एडमिट हुए एक साल हो गया है पर यह भी तक पूरी तरह ठीक नहीं हुई कब तक होगी डॉक्टर इस को आप लोग जानते हैं क्या प्यार नहीं मिला तो इस ही मैंने भड़ती हुआ है संतोष मैं पीतांबर कुछ याद आया संतोष तुम हमें कहानी सुनाते थे पीतांबर जी भाग्यों इसे याद आ गया संतोष ने हमें पहचान लिया अब हम इसे यहां से लेकर जा सकते हैं जब मैं चाहूँगा तब तो लेकर जाएंगे आपके यहां से जाने के बाद मैंने गीता को बहुत टूड़ा और एक दिए तुम गीता को ढूड़ने के कितनी भी कोशिश कर लो वो तुम्हें नहीं मिलेगी मिली भी तो प्यार नहीं करेगी वो तुम्हारा ट्रीटमेंट करने के लिए आई साइकेटरिस्ट थी तुम्हारी treatment के लिए और तुम्हारे obsession को ठीक करने के लिए ही मैंने गीता से request किया था उसने सोचा कि तुम बदल गए पर उसी को तुम पसंद कर लोगे ये उसने नहीं सोचा था किस्मत के भी कैसे खेलाया मेरी बात माणजा बैटा उस लड़की को भूल जा प्लीज यहीं सही रहेगा नहीं डैडी उसके दिल में मेरे लिए कहीं थोड़ा सा तो प्यार होगा उसे की प्यार ने मुझे बतला है और उसी प्यार को पाने के लिए मुझे उसके पास चाना होगा प्लीज, मुझे बताईए कि वो कहा है इसी तरह से मैंने गीता का पता लगा लिया और उसे पाने के लिए मैं यहां पर आ गया गीता सच में मुझे बागल समझ रही है लेकिन ये तो उसके दिल में मेरी जगे बनाने की कोशिश है संतोश, दिल छोटा मत करो तुम्हारा प्यार एक दिन तुम्हें जरूर मिलेगा संतोश, एक बार मैं गीता को देखना चाहती हूँ वो दिखो, वो है गीता बहुत प्यारी है वैसे एक बात तो बताईए आप में इतना बदलाव किससे आ गया यह तुम्हारी कहानी के महरवानी है तुम्हारे जाने के बाद पता है क्या हुआ पहले हम दो थे अब हम तीन होने वाले हैं हम जल्द ही मिलेंगे जे, चलो चलते हैं संतोश, अब हम तुम्हें हिपनोटाइज करने जा रहे हैं सर, यह अनॉंसमेंट करने के बाद इस फाइल के टार्गेट मैटर को बता कर आप ये ब्रॉसेस शुरू कर दीजिए ओके तो ये डॉल तुम्हारी गर्लफ्रेंड बिल्कुल नहीं है एक बार फिर से ये बोला ना तो जान से मार दूगा ये बात उसने बोला तो मुझे क्यों मार रहे हो यहां इसे लेकर तुम्ही आयो हो ना जरा सोचो संतोष अगर ये डॉल तुम्हारी गर्लफ्रेंड है तो इसके होट तुम्हें कैसे महसूस हो रहे है महसूस हो रहे है क्या महसूस हो रहे है क्या पर क्यों नहीं हो रहे यही अगर तुम्हारी गल्फ्रेंड है तो तुम्हें ये अपनी बाहों में क्यों नहीं बुला रहे हैं हाँ बुला तो नहीं रही है तो ये तुम्हारी गल्फ्रेंड नहीं है वो बोल रहे हैं तुम अपनी गल्फ्रेंड को देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो, अब बोलो, तुम को क्या दिखाई दिया? मेरी गल्फ्रेंड कमिंग सून, कमिंग सून मैं ट्रांस से बाहर आ सकता हूँ क्या? नहीं, नहीं, तुम अपने आप प्रांच से बाहर नहीं आ सकते हो, ये हिप्नोडेज्म के रूज के खिलाफ है, मैं तुम्हें बाहर लेके आँगा, हाहा, रिलाक्स, रिलाक्स, अब देखो तुम्हें दिख क्या रहा है, बोलो, मेरी गर्फरेंड दिखाई दे रही है, हाह संतोष, जरा उधर देखो, ये लड़की कौन है, तुम्हें कुछ याद आया, कौन है, ड्रीम गर्ड, तुम्हारी गर्ल्फरेंड गीता, हाह, मस्टर जी, क्या ये सच पे मेरी गीता है, नहीं तो क्या इसे अरेंज करके मंगवाया है, हमको तो यही डाउट है, ये दंदा कपसे शुरू कर दिया, शाट अप, लूस टॉक करने की ज़रोत नहीं है, लेला थरेपिक राम से नया ट्रीटमेंट शुरू किया हमने, इंट साउंड एफेक्ट नहीं बेटी, कुछ बात करो, डायलोग भूल गई, अपना मूवान रखो, हम कितने दिनों बात मेले हैं संतोष, तुम यहाँ पर हो, मुझे ये बात बता ही नहीं थी, याद नहीं, दो दिन पहले ही तो बताया था, वो तो अमने संतोष को बताया था, तो संतोष, तुम जाकर अपनी गल्फरेंड से बात करो न, जाओ जाओ, जाओ जाओ, जाओ जाओ, यह मेरी गल्फरेंड नहीं है, क्योंकि अगर ये मेरी गल्फरेंड होती, तो जरूर मेरे पास आकर मुझे छूती, तुमने कल रात को इसे इतनी अच्छी तरह समझाया तो फिर यह सा क्यों कह रहा है, तो बताओ न, तुमने मुझे छूआ क्यों नहीं, देखो चित्रा, उसको अगर डाउट हो गया, तो वह घुस्से में आ जागा, बस जाओ जाके उसका हाथ छूलो, ओए, यह चूने होने का क्या जंजट है, यह बात पहले बदानी चाहिए आप पहली बार आई है न, यहाँ पर, आपसे हाथ जोड़ कर बोल रहे हैं, एक बार जड़ा जाकर उसे छूलीजिए न, ओके, एज्जेस्मेंट, मान गई, अजूलिया, फिर भी यह मेरी गल्फरेंड नहीं है, ओ, क्यों हमारी परिक्षा ले रहे हो, अगर वो मेरी गल्फरेंड होती, तो आकर मुझे चूम लेती, हाँ, बात तो सही बोल रहा है, अरे तुम बीच में अपनी टांक क्यों अड़ा रहे हो, यह किस का मामला इतना असान नहीं है, मासर जी, प्रेम की प्रवाह में जब इनसान जाता है, तो होटो से होटो को केस करो, उसको, देखो मैं तुमारी आगे हाँ जोडता हूँ, तुम अपने गुस्से को कपड़े की तरह उतार कर हमारी इज़त बचा लो, यह ट्रीटमेंट का सवाल है, उसे एक लिपकिस देदो ना, प्लीज, देखा, मैंने का ताना, यह मेरी गल्फिन नहीं है, हाँ, हाँ, डेटी, काहां तक पुँची गीता की प्रेम कहानी, कहानी बस ऐसे ही बढ़ रही है, उसका प्यार अवी तक बाहर नहीं आए, वह छहां भी रहती है, मेरी आगे उसे कुटूणती है, उसका दिल हमीश्र है मेरी पास है, मैने सच में उसे प्यार किया है, किसी भी पल जब उसका प्यार बाहर आ सकता है, और मेरी यही कोशिश है, कि वो बाहर आ जाए. पता है, डाड़ी, जब में जूट बोलता था, तब सारी लड़कें मेरे प्यार में पढ़ जाती थी. और आज जब मैं सच बोल रहा हूँ तो किसी का प्यार पाने में बहुत मुश्किल हो रही है ताक दिमिता ये सब कुछ मेरे लिए है ये सब उसकी गर्ल्फरेंड का बर्डे है ना आज तो तुम उसकी गर्ल्फरेंड बन जाओ और जो भी चाहिए वो ले लो कहीं से कोई जुल्री मंगानी तो मंगा लो ना पूरी ज्वेलरी की शॉप खरीदनी है इसकी ज़रत नहीं है वैसे ये सब खरीदने के लिए उसके पैसे का है वो जिस मशीन का नाम लेता है उसका इस्तेमाल क्या है पथर उठाने के लिए अरे जो पागल है न वो नोट उठ अखल गया एक माँ पर मान देना पता नहीं क्यों पर इस वक्त वो मुझे बहुत अंसम नजर आ रहा है यही तो लड़कियों की नजर की ताकत है मेरे पास इतना पैसा होता तो तुम मुझे भी सलमान खान की तरह देखती अब तो मुझे लगता है कि मैं सच में उसे हो रही है संतोश तुम रो क्यों रहे हो हां मैंने तुम्हारे लिए जूला बांधा हुआ है हां मेरे लिए जूला हां मैंने कहां मैं जूलाओंगा तो वह मना कर रहे हैं वह कौन होता है मना करने वाला मैं जूले में बैचूंगी और तुम जिस तरह जूलाना चाहते हो ज देखना आस्मान को चुकर ये जुला सीधे नीचे आएगा और फिर आस्मान की और जाएगा देखो बेटी बेकार में इसकी बातों में आके जान मत कमा प्लीज मुझे रोकिये मत अरे अरे वो जुलाने के बाहने तुम्हें और ही पहुचा देगा मैं अपने संतोष की जैसे कितने पेशेंट डिस्टब हो रहे हैं, पता है आपको? आप दोनों मुझे से उम्डेंड में बड़े हैं इसलिए हमेशा आपका लिहास है, मैंने. सॉरी मैडम, आपने दोनों बाते गलत कियें, हम जो कर रहे हैं वो पागलपन बिल्कुल नहीं है, और उम्र में हम अभी इतने बड़े नहीं है हम लोग जो कर रहे हैं, वो treatment का एक भाग है ये treatment नहीं है, new sense है new sense नहीं नहीं मैडम, new science सोच सवाज के पूरी तैकिकात करके ट्रीटमेंट कर रहे हैं लोग जादा बात मत कीजिए कल सुबह मेरे आने तक यह लड़की यहां से बाहर होनी चाहिए अगर नहीं हुई तो आप दोनों को मैं कल डिसमिस कर दूंगी माइंड डॉक्टर एकारा हमारा टाइम खराब है य यह नहीं वो ओवर एक्शन कर रही है साही कहे रहे हो डॉक्टर दुर्वासा या उसको भी देखला पड़ेगा अजली हम आखिर उस लड़के को देखकर तुम्हें जैलिसी क्यों हो रही है तुमने तो कितने लड़कों को ट्रीटमेंट दिया है उसका स्टेज वहां पर क कितने हैं और हमें ही तुमने चीट किया है अपना समझ कर कहा उसकी गल्फरिंड बनने की एक्टिंग करो तुम करेक्टर के अंदर ही गुजगई तुम्हारा ओफर एक्शन अभंबरदाश्ट नहीं कर पारें उपर से तुम हस रही हो तकदिमिता देखो मुझे और संतोश को अलग करना तुम्हारे बस की बात नहीं है तेरे बस का भी नहीं है डॉक्टर तुम सिर्फ चंद्रमुखी देखते रहोगे या कोई और पिक्चर भी देख सकते हो मैं ये फिल्म एंटर्टेमेंट के लिए नहीं देख रहा है ट्रीट्मेंट के लिए इस केस को डील करन के लिए रजनी कान जैसा ब्रेन होना चाहिए जंद्रमुखी की नजरों में रजनी कान जलकर खाक हो गया तो हम भी कुछ उसी तरह का प्लैन करेंगे डॉक्टर संतोष की सामने इस लड़की का पुतला जलना चाहिए तो संतोष समझेगा कि लड़की सच में जलकर मर गई और फिर वो रो रो के सच में पागल हो जाएगा बाबरे एक पागल के उपर अगर पागल पंचर जाए तो पागल पंदूर हो जाता है और हमारा ऑपरेशन सेक्सेस्फुल हो जाएगा डाक्टर मैंने ऑपरेशन की सारी तयारी कर ली है बस आपका आकर आग लगाना बाकी है और मुझे फायर फोबिया है यह बात पहले बतानी चाहिए थी ने डाक्टर अपरेशन एजी हो सकता है मेरा आईडिया अपलाई करके ऑपरेशन स्टार्ट कर दो गीता अब कहां है गीता तो वहां आग में जल रही है गीता आग में जल रही है क्या कहां पर हॉस्पिटल के गुदाम में वहां गुदाम में गीता गीता तुम मेरे सामने ही जल जाओगी क्या गीता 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 जल रही है कीटा गीता गूब किसे चुऊंगा गीता किसे चुंगा किसी चुंगा हमने जो प्लैण किया था न वह कामयाब हो गया और वह संतोष आग को देख कर पागलों की तरह रो रहा है संतोष है कि अगर तुम मेरे साथ नहीं रहोगी तो फिर मैं भी जिंदाने रहूंगा गीत मैं आ रहा हुं किता मैं आ रहा हूँ एए संटोष। कि यहां बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई अब संतोष भी आग में कूदना चाहता है अंदर जा रहा है अब क्या करें अब क्या करें आप ने जिस सब्सक्राइबर को फोन के है वह कवरीर एरिया से बाहर है आप दुबार रख लाए अरे बाबरे बाब सब कुछ चल रहा है अब तुमको कोई प्रॉब्लम नहीं है और घुपराने के अब बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई हमसे संतोष के ट्रीट्मेंट के लिए हमने उसकी गर्ल्फरेंड गीता के पुदले को जला दिया था और आप वो उसको बचाने के लिए खुद आपके अंदर खुद गया है सीनियर डॉक्तर को पता चला तो हमें जिन्दा नहीं छोड़ेंगे लीज हेल्प मी डॉक्टर प्लीज हलो डदी मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि यह मेरी आखरी कोशिश है मैं जानता हूँ वो किसी भी हाल में यहां आएगी और मैं चाहता हूँ कि वो खुद बोले कि वही गीता है और जब तक वो नहीं आएगी मुझे यहीं रुकना होगा किया साए डी आप चाए मावोज करा फो मस भी मह आपके हो उnhुआ बंस भी आपके हें I'm coming, मुई रहना, आटो मैं, आटो संटोष, संटोष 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 संटोष, जी बहराँ संटोष संटोष, बहराँ, बहादम संटोष संटोष, संटोष tapa, वो तुमारी गॉर्फेट नहीं है संटोष, बहाराँ, बहाराँ, वुझा आख पे जल रहीг, वो तिर्में खुडिया थी, संटोष The squand दुमारी गॉर्फे नहीं थी संटोष, संटोष, प्लीज मेरी बात झानो वो शेवे पेकोडिया है संतोर दुबारी काल परेट ताहीर है कंतोर प्लीज मेरी पास बादो संतोर वो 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 मेरी गीता नहीं एक गुडिया है और ये बात मुझे पहले से पता दे तुम ही मेरी गीता हों में जानता था मुझे यकीन था कि तुमारे दिल में अगर प्यार होगा तो तुम मुझे बजाने यहां पर जरूर आओगी और तुम मेरी गर्फिर्णों ये कहकर जोर जोर से चिलाओगी भी इस पल के लिए मैंने कितना इंतजार किया वो गुडिया गीता नहीं है मैं ही तुमारी गीता हूँ ये सुनने के लिए मैं कबसे तुमारा इंतजार कर रहा था क्योंकि अगर तुमारे दिल में वो प्यार नहीं होता तो सुमान पर भी नहीं आता लेकिन अगर तुमारे दिल में मेरे लिए कोई जगह नहीं है तो तुमारे सामने एक पल भी खड़े रहना मेरे लिए सही नहीं होगा कीता मैं जा रहा हूँ और आज के बाद तुमसे कभी नहीं मिलोगा तक दिनीता उसके यहाँ से जाने के बाद भी उसका दिल हमेशा। Jackie बार पास रहेगा और तुम्हारा दिल हमेशा हमेशा उसके पास रहेगा यही प्यार है तुम और संतोश एक दुसरे से कितना प्यार करते हो यह मुझे अभी बता चला तुम सोचती हो कि तुमने उसे अपने ट्रीटमेंट से बदला है पर ऐसा नहीं है उसे तुम्हारे प्यार ने बदला है सच्छा प्यार किस्मत वालों को मिलता है टूंट मिस्टर रियल लाव आल दे बैस किस्टर रियल लाव ," जसे रह किस्टर रियलों यह –를 किस्टर रियल